झारखंड में भीड़ हिंसा के शिकार तबरेज अंसारी की मौत और देश में बढ़ती मॉब लिंचिंग की घटनाओं को लेकर बड़ी संख्या में जोरदार प्रदर्शन हो रहे हैं। साथ ही केंद्र सरकार से मांग की जा रही है कि मॉब लिंचिंग के दोषियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। शामली के चौसाना में भी तबरेज अंसारी की हत्या का विरोध किया गया और चौसाना चौकी इंचार्ज को राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन भी सौंपा गया। आपको बता दें कि गाँव जिजोला में students and youth welfare association के तत्वाधान में तबरेज अंसारी की हत्या के विरोध में जिजोला गाँव से ऊन तिराहे तक कैंडल मार्च निकाला गया। तबरेज के कातिलों को फांसी की मांग की गई और साथ ही साथ देश में अमन शांति के लिए ऊन तिराहे पर पहुंचकर महामहिम राष्ट्रपति को संबोधित ज्ञापन चौकी इंचार्ज चौसाना बीनू सिंह को सौंपा गया। इस मौके पर युवाओं और ग्रामीणों द्वारा तबरेज के कातिलों को फांसी दो, नफरत की सियासत बंद करो, मॉब लिंचिंग बंद करो के नारे भी लगाए गए।
जो कैंडल मार्च निकाला गया है आज यहाँ जिजोले से ऊन तिराहे तक, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है और क्यों निकाला गया है?
इसका मुख्य उद्देश्य है देश में बढ़ती सांप्रदायिक ताकतें और रोज आए दिन भीड़ के द्वारा किसी भी एक विशेष समुदाय के ऊपर हमला करना, उसको जान से मार देना, ये समझ करके हमारे बीच से नहीं है। कई बार ऐसा भी हुआ है कि भीड़ के एक मुस्लिम भीड़ के द्वारा एक हिंदू युवक को भी मारा गया है। मैं इस बात को कहने से गुरेज नहीं करूँगा, वो भी एक मॉब लिंचिंग है। और मैक्सिमम ऐसा हुआ है कि किसी अदर समुदाय के द्वारा किसी मुस्लिम युवक को घेर कर और कोई भी आरोप लगाकर मार दिया गया है पीट पीट कर। वो सिर्फ एक नफ़रत का बीज है जो सांप्रदायिकता हमारे देश में पनप रही है। आज हमारा उद्देश्य केवल उन मरने वालों की आत्माओं को शांति देना और देश में एक अमन का पैगाम देना और महामहिम माननीय राष्ट्रपति महोदय से गुहार लगाना, एक ज्ञापन उनको यहाँ के प्रशासन के द्वारा सौंपना, इस उद्देश्य से कि ये मॉब लिंचिंग बंद हो, ये सांप्रदायिक ताकतें कमज़ोर हो, देश में अमन और शांति का पैगाम जाए, ताकि ये भारत मेरा वही भारत रहे जो उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व में अठारह सौ सत्तावन में था, जो उससे पहले था, जब दोनों और जब सभी हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इस देश के लिए लड़े थे और आज़ाद कराया था। आज वही अमन और चैन का भारत होना चाहिए, न कि एक बंटवारे का भारत, न कि एक हिंदू मुस्लिम सिख अलग अलग बाई कास्ट बांट देने का भारत हो। बस यही एक पैगाम देने का उद्देश्य है कि ये ये इस तरह की घटनाओं पर तत्काल पाबंदी हो। अभी हाल ही में झारखंड में जो तबरेज़ नामक युवक को भीड़ के द्वारा पीट पीट कर मार दिया गया है, केवल ये उन उसके कातिलों को जल्द से जल्द फांसी देनी चाहिए ताकि आइंदा कोई और भीड़ इस तरह की लिंचिंग ना करे, कोई किसी बेगुनाह की और मौत ना जाए, किसी बेगुनाह की जान दोबारा से इस मेरे अमन के हिंदुस्तान में ना जाने पाए।
जो कैंडल मार्च निकाला गया है, क्या किस संस्था द्वारा निकाला गया है, गाँव की आवाम है, किस तरह से?
जी जी जी, ये जो कैंडल मार्च निकाला गया है इसमें सभी गांव के लोग हैं, लेकिन इसको लीड कर रही है हमारे यहाँ की एक student and youth welfare association है, जो हमारे गांव के स्टूडेंट्स और युवा लोगों जो हैं उनकी एक एसोसिएशन है, उनके द्वारा ये उनके यानी वो कारकुनान वो लोग हैं, बाकी पूरा गांव है, ग्रामीण हैं और जो जागरूक ग्रामीण मैं कहूँगा जो आए हैं, ये एक उनको जिन लोगों ने तबरेज़ की हत्या की है उनकी मांग है कि उनको जल्द से जल्द फांसी दी जाए और इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति ना हो दोबारा से।
हमारे साथ गांव के पूर्व प्रधान भी मौजूद हैं, इनसे भी हम जानते हैं क्या कुछ इनका मुख्य उद्देश्य है और क्या इस कैंडल मार्च का मैसेज देना चाहते हैं आप।
अरे वो आ गया क्या शहजाद?
मैं मैसेज तो यही है भाई, देश में अमन चैन रहना चाहिए।
कहाँ है?
और क्या आता।
सरकार को क्या कुछ संदेश देना चाहोगे आप?
बस सरकार को यही संदेश देना चाह रहे हैं जी, देश में अमन चैन रहे, हिंदू मुस्लिम की कोई बात ना हो, सब भाई भाई हैं आपस में रहने चाहिए प्यार से।
युवा भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी हम जानते हैं। जी, क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे आप?
हमारा संदेश यही है कि सभी जितने भी इसमें पूरे हिंदुस्तान में लोग रहते हैं वे अमन और सुकून के साथ रह सकते हैं। हमारा और पूरे इन सभी गांव वालों का जो उद्देश्य है वो एक उद्देश्य है, सिर्फ भलाई और सच्चाई और ईमानदारी,
कोई किसी को मारे ना,
भाईचारा कायम।
भाईचारा कायम रहे। हमारी यही यही है।
तबरेज तबरेज के बारे में क्या कहना चाहेंगे जो ये?
हम तबरेज़ के बारे में कहना चाहते हैं, जो भी उसको मारा गया और पीटा गया, हमें उन कातिलों की फांसी चाहिए।
जी, आप कुछ क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
देखिए सर, मैं तो ये कहना चाहूँगा, जो तबरेज के साथ हुआ है वो और किसी के साथ ना हो, ठीक है। मुसलमानों को देखकर भीड़ जो है पीटती है, ये होना ना चाहिए, लेकिन हो रहा है। तबरेज के कातिलों को जब तक फांसी नहीं दी जाएगी हम चैन से नहीं बैठने वाले।
तो इसमें दोष आप सरकार का मानते हैं या किसी और पार्टी का मानते हैं, किसका दोष मानते हैं?
देखिए, मैं तो इतना ही कहूँगा कि सरकार का थोड़ा सा इसमें रोल है, सुधार होना चाहिए सभी को, और जो है तबरेज के कातिलों को फांसी देनी चाहिए।
ज्ञापन देंगे।
ज्ञापन किसको दिया जा रहा है यहाँ?
ये ज्ञापन हम चौकी प्रभारी महोदय हैं हमारे, <clears throat> उनके माध्यम से हम महामहिम राष्ट्रपति महोदय को ये ज्ञापन देंगे। और ये ज्ञापन जो है इसमें हमने लिखा है कि दिनांक 22 जून 2019 को झारखंड के सरायकेला जनपद में भीड़ द्वारा एक संप्रदाय विशेष के युवक तबरेज़ अंसारी को चोरी के आरोप लगाकर खंभे से बांधकर अत्यंत निर्दयतापूर्वक पीट पीट कर मार डाला गया। इस तरह की मॉब लिंचिंग की घटनाओं में अधिकांशतः एक विशेष समुदाय को निशाना बनाया जा रहा है। हम महामहिम से मांग करते हैं कि तबरेज़ के कातिलों को जल्द फांसी दी जाए, देश का माहौल बिगाड़ने, मॉब लिंचिंग करने वाले लोगों पर कठोरतम कार्रवाई की जाए। हम आपके सदा ऋणी रहेंगे।